नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों, आज जो आपका प्रश्न है, आज आपको बताना है गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा के बारे में और इन्होंने कितना मीटर इनका संबंध भाला फेंक से है, आप सभी को पता है। और ये आपको बताना है जेवलिन थ्रो भाला फेंक से इन्होंने कितना मीटर भाला फेंका था, तो ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है 80 से लेकर 90 मीटर के बीच में इन्होंने फेंका है, तो कितना मीटर इन्होंने भाला फेंका है वो आपको बताना है। आगामी एग्जाम में बन सकता है क्योंकि UKSSSC इस तरह के प्रश्न को पूछता है। तो आज हम देखेंगे इसमें 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों को। हिंदी, उत्तराखंड जी के सब कुछ मिक्स रहेगा, कंप्यूटर भी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर से कर दीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को भी जरूर दबाइएगा। तो शुरू करते हैं आज के इन महत्वपूर्ण प्रश्नों को। कल का जो प्रश्न था वो था अदिति अशोक का संबंध किस खेल से है, तो गोल्फ से है और ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। अदिति अशोक का संबंध गोल्फ से है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, आने वाले एग्जाम में प्रश्न बन सकता है। तो गोल्फ गोल्फ लगभग लगभग सभी ने सही उत्तर दिया हुआ है। तो शुरुआत होगी यहाँ पर हिंदी से। तो पहला प्रश्न है यहाँ पर, वर्णमाला का कौन सा अक्षर पुल्लिंग नहीं है? तो वर्णमाला में भी आपको पुल्लिंग स्त्रीलिंग बताना है, कौन सा नहीं है। ज और आ, ई ई, च ट या फिर अ और प। तो कौन सा यहाँ पर पुल्लिंग नहीं है, यानी कि स्त्रीलिंग होगा। तो ज और आ ये पुल्लिंग है, च ट ये भी पुल्लिंग है, अ प ये भी है। तो इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ई और ई। तो छोटी और बड़ी ये हो जाएंगे हमारे स्त्रीलिंग। अब कैसे, तो जैसे हम लिखेंगे स्त्री या लिखेंगे नदी, तो यहाँ ये स्त्रीलिंग शब्द है तो ये स्त्रीलिंग में आएंगे, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, एक की वर्तनी शुद्ध है। षट दर्शन ये सही है, क्लिष्ट ये भी सही है, तो यहाँ पर होना चाहिए था अशुद्ध है। अनापेक्षित भी सही है, षट दर्शन भी ये भी सही है, क्लिष्ट भी सही है, तो इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी शब्द भाववाचक संज्ञा शब्द हैं? तो इनमें से आपको बताना है किस विकल्प में सभी भाववाचक संज्ञा हैं। अमीर, गरीब, समूह। अब समूह को देख के यहाँ पर समूह वाचक आगे तो ये होगा नहीं, बाकी गरीबों की एक जाति हो जाएगी पूरी, तो ये भी नहीं होगा। गंगा, पुस्तक, जवानी, फिर एक गंगा, गंगा स्पेशल, फिर व्यक्तिवाचक में यहाँ पर, और बाकी रसीला, कड़वाहट, बुढ़ापा, उन्नति। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। तो जिन जिन लोगों ने दिया ऑप्शन नंबर सी, आप बिल्कुल सही हैं। तो भाववाचक संज्ञा ऑप्शन नंबर सी में रसीला, कड़वाहट, बुढ़ापा और उन्नति। तो इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेंगे। अगला प्रश्न है, थोड़ा सा दूध गर्म कर दो, इस वाक्य में विशेषण का कौन सा भेद है? गुणवाचक, सार्वनामिक, निश्चित संख्यावाचक, अनिश्चित परिमाणवाचक।
तो यहाँ पर आपको निश्चित संख्यावाचक तो बिल्कुल भी नहीं लगेगा, थोड़ा सा, थोड़ा सा जो थोड़ा सा है ये हो जाएगा परिमाणवाचक तो है और अनिश्चित वाचक है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अनिश्चित परिमाणवाचक। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म गलत है? अवधी पूर्वी हिंदी, ब्रजभाषा पश्चिमी हिंदी, भोजपुरी पूर्वी हिंदी और खड़ी बोली ये पश्चिमी हिंदी। तो खड़ी बोली पश्चिमी हिंदी बिल्कुल है, अवधी पूर्वी हिंदी सही है, ब्रजभाषा ये भी पश्चिमी हिंदी सही है, भोजपुरी यहाँ पर पूर्वी हिंदी ना होकर के भोजपुरी आती है बिहारी में, तो बिहारी हिंदी के अंतर्गत, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। वैसे पूर्वी हिंदी के अंतर्गत तीन ही आते हैं, ए बी सी, अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी। तो इसका जो जगह है ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही उत्तर, क्योंकि भोजपुरी पूर्वी हिंदी ना होकर के ये होगा बिहारी हिंदी में। अगला प्रश्न है, इसे आपने बहुत सुना होगा, नारी तुम केवल श्रद्धा हो पंक्ति किस रचना में है? तो ये आपको बताना है किस रचना में है, कामायनी में है, चंद्रगुप्त में है, साकेत में है या फिर भारत भारती में है। तो नारी तुम केवल श्रद्धा हो ये जयशंकर प्रसाद का है और इनमें से आपको बताना है, तो ये कामायनी में है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो कामायनी जयशंकर प्रसाद के चंद्रगुप्त नाटक भी इन्हीं का है। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हमारा, तो ये कामायनी में है। तो पहले तक तो कामायनी किसकी रचना है, बहुत बार आता था पहले तक एग्जामों में, अब आए ना आए पर ये रचना भी आ सकती है कि ये जो पंक्ति है ये किसमें है, तो नारी तुम केवल श्रद्धा हो ये कामायनी में। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्न अनेकार्थी शब्दों में से कौन सा युग्म सही है? द्विज, ब्राह्मण, दांत। तो अनेकार्थी शब्द यहाँ पर बात चल रही है, अंक संख्या तो ठीक था लेकिन ओढ़नी ने गलत कर दिया। सारंग, हिरण, तो फिर हस्ती आ गया यहाँ पर। अज, यहाँ पर ब्रह्मा होना चाहिए था, शिव हो गया। तो इसका उत्तर हो जाएगा द्विज, द्विज, ब्राह्मण, दांत, पक्षी, ये सब आते हैं इसमें। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही उत्तर, द्विज, ब्राह्मण, दांत। अगला प्रश्न है, टिहरी रियासत को छोड़कर संपूर्ण उत्तराखंड को अंग्रेजों ने उत्तर पूर्वी प्रांत कर हिस्सा बना दिया और इस क्षेत्र के लिए प्रथम कमिश्नर नियुक्त किया। कब? 1812 में, 1813 में, 1814 में या फिर 1815 में। तो इसका उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, जो दो लोग बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि 1815 में ही ई गार्डनर कमिश्नर बने थे। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, ई गार्डनर बने थे। फिर उसके बाद ट्रेल आए, तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। फिर मोजले स्मिथ, फिर गोबान, इस तरह से आते रहे। फिर अठारह सौ छप्पन से चौरासी तक रहते रहे एमजे। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हमारा 1815। अगला प्रश्न है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव पीसी जोशी, पूरन चंद्र जोशी ने कब राष्ट्रीय मोर्चा का गठन किया और पृथक उत्तराखंड राज्य की मांग दोहराई? यानी कि इन्होंने पहले भी की होगी, 1970 में, इकहत्तर में, बहत्तर में, तिहत्तर में। ऑप्शन भी बिल्कुल क्रमवार हैं। तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों, जो जो लोग बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ए, तो आप बिल्कुल सही हैं। तो 1970 में की थी, दोहराई थी, और इससे पहले की थी उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ बावन में। तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है, उन्नीस सौ बावन वाला ये जो भी आबकारी का पेपर हुआ था उसमें भी ये पूछा गया था, तो ये आपको याद रखना है, पीसी जोशी, पूरन चंद्र जोशी।
अगला प्रश्न है, लघु हिमालय क्षेत्र की ऊंचाई है। तो ये आपने परीक्षा वाणी में पढ़ा होगा आसानी से। लघु हिमालय क्षेत्र की ऊंचाई कितनी है? बारह सौ से बयालीस सौ मीटर, बारह सौ से पैंतालीस सौ मीटर, या फिर बयालीस सौ से पचपन सौ मीटर, या फिर छः सौ से बारह सौ मीटर। तो इसका उत्तर हो जाएगा बारह सौ से पैंतालीस सौ मीटर के बीच में जो लोग बता रहे हैं, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। लघु हिमालय क्षेत्र की ऊंचाई है बारह सौ से पैंतालीस सौ मीटर, तो ये आपको बिल्कुल याद रखनी है। और इसमें आपको जैसे कोणधारी वन भी मिल जाएंगे इसमें, और बाकी जो लघु हिमालय क्षेत्र है ये नौ जनपदों में फैला हुआ है। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला, बाकरा नदी का उद्गम स्थल है नैनीताल, उत्तरकाशी, चमोली या रुद्रप्रयाग। तो बाकरा नदी ये नैनीताल हो जाएगा इसका सही उत्तर। जैसे बाग, बाकरा नदी है और इसके अलावा जो गोला नदी है और गोला नदी के अलावा दाबका नदी है, ये सब नैनीताल में ही निकलती हैं। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। इसका सही उत्तर हो जाएगा बाकरा नदी का उद्गम स्थल हो जाएगा नैनीताल और उधम सिंह नगर से राज्य से बाहर चली जाती है। तो इसका उत्तर ऑप्शन नंबर ए। अगला है सुमेलित करना है यहाँ पर कुमाऊं मंडल विकास निगम, या एक तरफ सूची सूची एक को सूची दो से। तो कुमाऊं मंडल विकास निगम तो ये तो नैनीताल में है, सभी को पता है। किच्छा चीनी कंपनी लिमिटेड, तो अब किच्छा ही करना उचित रहेगा यहाँ पर भी। और एच एम टी की इकाई तो ये रानीबाग में बंद हो गई है। बाकी बी एच ई एल तो ये हो जाएगा हरिद्वार में। तो किस ऑप्शन में मिलेगा ये? कुमाऊं मंडल विकास निगम ए का तीन देखते हैं, तो सिर्फ एक ही ऑप्शन में मिल रहा है ए का तीन, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही उत्तर। बाकी ये याद रखिएगा, कई बार ये भी प्रश्न आता है कुमाऊं मंडल विकास निगम का है नैनीताल, एच एम टी की इकाई कहाँ है, तो महिला एस आई में भी आया था पिछली बार 2016 में। और बाकी किच्छा वाला ये किच्छा चीनी कंपनी लिमिटेड किच्छा, बाकी बी एच ई एल ये हरिद्वार, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, सुदर्शन दर्शन पुस्तक के लेखक थे सुदर्शन शाह, मतीराम, सूरवीर सिंह या मौलाराम। तो जो जो लोग बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ए, तो आप बिल्कुल गलत हैं, सुदर्शन शाह तो नहीं। सुदर्शन शाह का जो सभासार ग्रंथ है वो याद रखिएगा, सूरत कवि नाम से भी रचना लिखते थे, सभासार ग्रंथ, और सात खंडों में है ब्रजभाषा में। तो सुदर्शन दर्शन हो जाएगा इसका सही उत्तर मौलाराम। तो मौलाराम की है तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, एग्जाम में प्रश्न आ सकता है। और मौलाराम ने जो नाटक है इनका वो है गढ़ गीता संग्राम, वो भी इनका नाटक है। बाकी श्रीनगर दुर्दशा, मनमत सागर, बाकी बहुत सारी रचनाएं। तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला है, ललित सूर्यदेव के बाद उसके पुत्र भूदेव के राजा बनने का उल्लेख है किसमें? प्रयाग परिस्थिति में, कल्हण की राजतरंगिणी में, या फिर पांडुकेश्वर ताम्रपत्र में। पहले तक आयोग ने कल्हण ये राजतरंगिणी इसकी है, कल्हण की, ये भी एग्जाम में आया था। प्रयाग परिस्थिति समुद्रगुप्त की, तो इसका उत्तर हो जाएगा पांडुकेश्वर ताम्रपत्र में। तो बहुत सारे लोगों ने इसका सही उत्तर दिया है, तो पांडुकेश्वर ताम्रपत्र में ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और बाकी आपने इस तरह से पढ़ा होगा परीक्षा वाणी या बुक में, ललित सूर्यदेव को जैसे पांडुकेश्वर ताम्रपत्र में मगन धरती उद्धार के लिए कुछ इस तरह का बड़ा अवतार के समान बताया गया इस तरह का, तो ये हो जाएगा पांडुकेश्वर ताम्रपत्र में। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर।
अगला प्रश्न है और ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, 1916 से उन्नीस सौ बावन तक गढ़वाली पत्र का संपादन किसने किया? गिरिजा प्रसाद, विशंभर चंदोला या फिर गैरोला या फिर इनमें से कोई नहीं, तारादत्त गैरोला। तो इसका उत्तर हो जाएगा option number C, Bishambar Dutt Chandola ने 1916 से लेकर उन्नीस सौ बावन तक गढ़वाली पत्र का संपादन किया था और इनको ही गढ़वाल पत्रकारिता का पितामह भी कहा जाता है। गढ़वाल पत्रकारिता का भीष्म पितामह भी कहा जाता है विशंभर दत्त चंदोला का, चंदोला को। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। बाकी तारादत्त गैरोला, गिरजा प्रसाद नैथानी, इन्होंने भी गढ़वाली का समाचार इसका संपादन किया था और ये निकला था 1905 में। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है और ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर से कर दीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो अगला प्रश्न है, भूमि अथवा संपत्ति के लेन देन से संबंधित कर जिसका गोरखू सनदों में उल्लेख बहुत बार हुआ है, तिमारी, मांगा, सलामी या फिर पगड़ी। तो ये मांगा तो युद्ध के समय लिया जाने वाला था, तो इनमें से आपको बताना है भूमि अथवा संपत्ति के लेन देन से संबंधित कर जिसका उल्लेख गोरखा सनदों में बहुत बार हुआ है वो है पगड़ी। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, 2018 में किस व्यक्ति के नाम पर पाँच रुपये का डाक टिकट जारी हुआ था? बी डी पांडे, मौलाराम, चंडी प्रसाद भट्ट या फिर एच एन बी। तो इसका उत्तर हो जाएगा हेमती नंदन बहुगुणा के नाम पर 2018 में पाँच रुपये का डाक टिकट जारी हुआ था, आपको याद रखना है। और उसके बाद अभी तो नहीं किया गया है, तो 2018 में किया गया था लास्ट टाइम। तो ये हो जाएगा इसका सही उत्तर हेमती नंदन बहुगुणा। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, गढ़वाल का चंदन हेमती नंदन। अगला है यहाँ पर सुमेलित करना, आपको दिवस दिए हुए हैं और इनको आपको सुमेलित करना है। बाकी राष्ट्रीय युवा दिवस, अभी राष्ट्रीय युवा दिवस तो ये 12 जनवरी को, बाकी अंतर्राष्ट्रीय तो अभी कुछ दिन पहले हुआ है 12 अगस्त को। तो राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी, मानवाधिकार दिवस एक नंबर के लिए इस तरह से भी आ सकता है तो 10 दिसंबर, और मतदाता दिवस 25 जनवरी को, बाकी विश्व डाक दिवस ये 9 अक्टूबर को, तो याद रखिएगा। तो विश्व डाक दिवस तो एकासी होगा, तो एकासी सिर्फ एक ही ऑप्शन में है, तो यहाँ से हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही। तो इसमें अगर आपको बहुत ज़्यादा आसानी रहती है कि आप इस तरह के क्वेश्चन है इनसे घबराए नहीं, आपको एक दो भी आते तो आप इसका उत्तर, इस तरह के प्रश्नों का उत्तर हल कर पाएंगे। तो विश्व डाक दिवस हो जाएगा 9 अक्टूबर को, राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी, मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर, राष्ट्रीय युवा दिवस ये 12 जनवरी। अगला प्रश्न है, ईमेल प्राप्त करने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल उपयोग में आता है? H T T P, F T P, S M T P या फिर पोप थ्री। तो इसका उत्तर हो जाएगा option number D, POP three. Email प्राप्त करने के लिए पोप थ्री प्रोटोकॉल उपयोग में आता है। इसके अलावा एक और है I am, कुछ इस तरह का I M I P four इस तरह के कुछ था, वो भी याद नहीं आ पा रहा मुझे। तो पोप थ्री हो जाएगा इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी।
अगला है, भारत में नगरीकरण में सर्वाधिक दशकीय प्रतिशत वृद्धि देखी देखी गई। तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। भारत में नगरीकरण में सर्वाधिक दशकीय प्रतिशत वृद्धि देखी गई थी तो ये देखी गई थी उन्नीस सौ इकहत्तर से इक्यासी के बीच में। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर और बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है, मीठे पानी की कल्पसर परियोजना अवस्थित है राजस्थान में, महाराष्ट्र में, गुजरात में या फिर हरियाणा में? तो मीठे पानी की जो कल्पसर परियोजना है, इतना याद रखिए, कल्पसर परियोजना है, ये कहाँ स्थित है? तो ये है गुजरात में। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, कल्पसर परियोजना कहाँ है? तो ये है गुजरात में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित है? तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, एक एक सही होगा। संविधान का दूसरा भाग मौलिक अधिकार दूसरे में तो नहीं है, दूसरे में नागरिकता है। तो संविधान का दूसरा भाग तो नागरिकता कर लेते हैं यहाँ पर, और संविधान का तीसरा भाग ये मौलिक अधिकार, संविधान का चौथा ए, चौथे का ए भाग ये मौलिक कर्तव्य बिल्कुल सही है। संविधान का पांचवा भाग तो नहीं, यहाँ पर होना चाहिए था चौथा भाग, तो हो जाएगा नीति निर्देशक तत्व। तो हमसे पूछा है यहाँ पर सही, तो एक सुमेलित है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही उत्तर। संविधान का चौथा ए तो मौलिक कर्तव्य है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बाकी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही उत्तर। बाकी इनका क्या होगा ये मैंने आपको बता दिया है। अगला प्रश्न है, नाबार्ड पुनर्वित्त प्रदान करता है। अब दोस्तों आपने पुराने पेपर और जब दो तीन दिन पहले भी मैंने आपको जब लगातार फुल पेपर दिए थे जो Ukpsc के द्वारा कराए गए थे, तो उसमें भी हमने देखा था, और भी जो यूके ट्रिपल एस के द्वारा एग्जाम कराए गए थे उनमें भी नाबार्ड के बारे में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो यहाँ पर भी फिर से नाबार्ड से प्रश्न आया है। तो नाबार्ड पुनर्वित्त प्रदान करता है कृषि एवं ग्रामीण विकास के लिए, औद्योगिक विकास के लिए, निर्यात व्यापार के लिए या उपयुक्त सभी के लिए। तो जो जो लोग बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी, तो आप बिल्कुल गलत हैं। तो इसका उत्तर हो जाएगा कृषि एवं ग्रामीण विकास के लिए। बाकी नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी, हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है, तो ये आप चैट बॉक्स में जरूर बताइएगा। स्थापना और हेडक्वार्टर इसका कहाँ है, तो ये आप चैट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगला प्रश्न है, एम के गांधी यानी कि महात्मा गांधी ने निम्नलिखित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशनों में से किस एक में सर्वप्रथम भाग लिया था? अब आपको बताया कि 1924 में जो बेलगांव में अधिवेशन हुआ था वहाँ इन्होंने एकमात्र एक बार अध्यक्षता की थी कर्नाटक में। तो उससे पहले आपको बताना है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में से किस एक अधिवेशन में महात्मा गांधी ने भाग लिया था? लखनऊ अधिवेशन 1916, अमृतसर 1919 और नागपुर अधिवेशन 1920 या फिर कलकत्ता अधिवेशन 1901। तो इसका उत्तर हो जाएगा कलकत्ता अधिवेशन 1901 में। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। ये अमृतसर में जैसे 1919 वाले में मुकुंदी लाल भी गए थे, अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा, बाकी बहुत सारे लोग गए थे इसमें अमृतसर वाले में। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
अगला प्रश्न है, दादर और नागर हवेली तथा दमन और द्वीप संघ शासित क्षेत्रों का विलय अधिनियम 2019 कब परिवर्तन में आया? तो महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में आ सकता है। 25 जनवरी 1920, 30 जनवरी 1920, 20 जनवरी या फिर 26 जनवरी। तो सभी जनवरी के ऑप्शन है और बिल्कुल पास पास के हैं। तो इसका उत्तर हो जाएगा छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ, सॉरी छब्बीस जनवरी दो हज़ार बीस, ये ज़्यादा बोल दिया मैंने, तो छब्बीस जनवरी दो हज़ार बीस हो जाएगा इसका सही उत्तर। तो छब्बीस जनवरी 2020 को दादर नागर हवेली और दमन द्वीप को इनका विलय कर दिया गया था, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड सरकार द्वारा प्रथम खनन नीति कब घोषित की गई? 2003 में, 2002 में, 2001 में, तो कब या 2000 में? तो इसका उत्तर हो जाएगा उत्तराखंड सरकार द्वारा प्रथम खनन नीति, तो ये हो जाएगा 2001 में, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, प्राचीन काल में बाड़ाहाट नाम से प्रसिद्ध तीर्थ का वर्तमान में क्या नाम है? तो बाड़ाहाट नाम से जाना जाता है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में भी बहुत बार आता है। तो ये हो जाएगा उत्तर काशी, पुनाड़ रुद्रप्रयाग, तो ये हो जाएगा बाड़ाहाट उत्तर काशी को, तो आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है, योग नगरी संत नगरी ऋषिकेश को कहा जाता है, बाकी बद्रीनाथ को तो बहुत ज़्यादा बहुत कुछ है बद्रीनाथ के बारे में। अगला प्रश्न है, अंग्रेजी के प्रथम बाल साहित्यकार रस्किन बॉन्ड जो कि मसूरी में रहते हैं और उनकी प्रथम रचना आपको बतानी है। तो रस्किन बॉन्ड से एसएससी, आरआरबी रेलवे के जो एग्जाम होते हैं या और भी जो सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्जाम होते हैं, बहुत जगह इनसे प्रश्न आता है। अगर आपने एसएससी का दिया होगा या इनका दिया होगा एग्जाम तो आपने निश्चित रूप से इनसे प्रश्न देखा होगा। मैन एंड फॉरेस्ट बिल्कुल नहीं, ए हंटर मैन या फिर रूम ऑफ द रूप, तो इसका उत्तर हो जाएगा रूम ऑफ द रूप। तो रस्किन बॉन्ड की जो पहली रचना है वो है रूम ऑफ द रूप और इनको उन्नीस सौ बयानबे में मिला था साहित्य अकादमी। अगला प्रश्न है, देवरिया ताल स्थित है रुद्रप्रयाग, अल्मोड़ा, चमोली, नैनीताल। तो देवरिया ताल कहाँ है? रुद्रप्रयाग में, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। देवरिया ताल है रुद्रप्रयाग में, बधानी ताल, बासुकी ताल भी रुद्रप्रयाग और टिहरी में, तो इसका उत्तर हो जाएगा रुद्रप्रयाग में। अगला प्रश्न है, ट्रिंचरी माई उपन्यास के लेखक हैं कुलदीप रावत, अजय रावत, यशवंत कटोच या फिर घनश्याम जोशी। तो ट्रिंचरी माई उपन्यास, जो ट्रिंचरी माई पुस्तक है इसके लेखक हैं कुलदीप रावत, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे तीस महत्वपूर्ण प्रश्न। बाकी तीस में से आपका स्कोर कितना रहा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर से कर दीजिए और जाते जाते एक शेयर भी जरूर करेगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करेगा। बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। Thank you friend, thank you so much.